Hello friends, welcome to Jupiter classes. आज हम डिस्कस करेंगे TAXATION, जो कि फिस्कल पॉलिसी का एक अहम पार्ट है। तो पहले तो हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ टैक्सेस, कि हम टैक्सेस को कैसे क्लासीफाई करते हैं, किन क्लासेस में इसे डिवाइड करते हैं। तो उसके बाद हम टाइप्स ऑफ टैक्सेस पढ़ते हैं जो हमारे इंडिया में चार्ज किए जाते हैं। तो सबसे पहले हमारा आता है direct tax. अभी direct tax क्या होता है? <clears throat> direct tax उस टैक्स को कहते हैं कि जिस बॉडी पे या जिस एंटिटी पे लगाया जाता है या जिस इंसान पे लगाया जाता है वही इसे पे भी करता है। ठीक है, जिस पे लगाया जाए वही पे करे, इस तरीके के टैक्स को कहेंगे हम indirect tax. Its burden falls on the same person और द कंपनी, क्योंकि कंपनीज भी तो टैक्स पे करती है ना, जिसको हम कॉरपोरेट टैक्स कहते हैं। तो जो बंदे पे लगाया जाए या जिस बन, जिस कंपनी पे लगाया जाए वही उसे पे करे, तो ये direct tax है। ठीक है, आप इसका burden, its burden can't be transferred. For example income tax है, कॉरपोरेट टैक्स है, वेल्थ टैक्स है, प्रॉपर्टी टैक्स है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो भाई इनकम टैक्स है, आपकी इनकम पे टैक्स लगा है, आप ही को पे करना है। ठीक है, आप इसे आप इसे शिफ्ट नहीं कर सकते किसी बंदे और पर। ठीक है, उसी तरह से corporate tax, wealth tax, property tax, ये सब आगे हमारे direct taxes. अब आता है indirect tax. अभी indirect tax क्या है? <clears throat> Indirect tax direct tax के बिल्कुल उल्ट में है। डायरेक्ट indirect tax उस टैक्स को कहते हैं हम जब एक टैक्स का बर्डन जो है हम शिफ्ट करें, यानी लगाया तो एक बंदे पे जाए बट उसको पे कोई और करे। ठीक है, यानी कि उसके उसका खामियाजा कोई और भुगते, इस तरीके के टैक्स को हम कहते हैं indirect tax. ठीक है, इसका मतलब इसका बर्डन हम ट्रांसफर कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल GST है, सर्विस टैक्स है, एक्साइज ड्यूटी एटसेट्रा। अब indirect tax की मैं एग्जांपल देता हूँ आपको। <clears throat> क्या होता है कि हमारे जो प्रोड्यूसर्स हैं तो वो जो वो जो चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं तो उनको टैक्स लगाया जाता है सरकार की तरफ से उन चीज़ों को प्रोड्यूस करने के लिए। बट वो प्रोड्यूसर होता बड़ा चालाक है, वो क्या करता है, वो <clears throat> उस टैक्स को अपनी कॉस्ट मान लेता है। ठीक है, कॉस्ट मान लेता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में इंक्लूड करता है, यानी जब वो जब वो कैलकुलेशन करता है अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की, ताकि वो अब ताकि वो चीज़ को अब प्राइस का टैग दे, तो वो इस टैक्स को भी अपनी कॉस्ट में इंक्लूड कर देता है, तो <clears throat> इंक्लूड कर देता है तो प्राइस प्राइस में उसको डाल देता है। यानी जब जब कंज्यूमर उस चीज़ को ख़रीदता है तो वो इनडायरेक्टली वो टैक्स पे कर रहा होता है, उस टैक्स का खामियाजा भुगत रहा होता है। तो <clears throat> तो indirect tax क्या है? indirect tax वो टैक्स है जब जो लगाया किसी एक पे जाए बट उसका बर्डन किसी और पे शिफ्ट हो, यानी उसे पे कोई और करे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। ठीक है, ये था हमारा indirect tax. अब आते हैं प्रोपोर्शनल टैक्स पे हम। <clears throat> अब ये प्रोपोर्शनल टैक्स क्या है? <clears throat> प्रोपोर्शनल टैक्स जो है ये हर एक इनकम लेवल पर सेम ही रहता है। ठीक है, ये हर एक इनकम लेवल पर सेम ही रहता है। It is it is levied at the same rate at all income levels. For example for example <clears throat> अगर अगर एक कंट्री में 25% प्रोपोर्शनल टैक्स चल रहा है, अगर एक कंट्री में 25% प्रोपोर्शनल टैक्स चल रहा है <clears throat> और एक बंदे की इनकम जो है पच्चीस हज़ार है, तो उसको छः हज़ार दो सौ पचास रुपये as a proportional tax pay करना है। इसी के अलावा अगर एक आदमी है और उसकी इनकम पचास हज़ार है तो उसको अपनी पचास हज़ार का पच्चीस परसेंट पे करना है, तो पचास हज़ार का पच्चीस पे परसेंट पच्चीस परसेंट सॉरी पच्चीस परसेंट बनता है बारह हज़ार पाँच सौ, तो उसको बारह हज़ार पाँच सौ पे करना। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जिस बंदे की इनकम पच्चीस हज़ार है उसको प्रोपोर्शनल उसको अपनी इनकम का पच्चीस परसेंट छः हज़ार दो सौ पचास रुपये ही पे करना है, लेकिन जिसकी इनकम पचास हज़ार है उसको बारह हज़ार पाँच सौ पे करना है in the form of tax. तो इसका मतलब ये है कि प्रोपोर्शनल टैक्स में ज़्यादा बर्डन अमीर लोगों पर ही रहता है। ठीक है, तो ये था हमारा प्रोपोर्शनल टैक्स। अब आते हैं हम प्रोग्रेसिव टैक्स पे। अब देखो भाई, <clears throat> ये प्रोग्रेसिव टैक्स क्या होता है ना, जब इनकम के बढ़ने के साथ साथ जब इनकम के बढ़ने के साथ साथ टैक्स भी बढ़ता है, इस तरीके टैक्स रेट बढ़ता है, टैक्स नहीं टैक्स रेट भी बढ़ता है, तो इस तरीके के टैक्स को हम कहते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स। फॉर एग्जांपल हमारे इंडिया में क्या है, जिन जिन लोगों की इनकम ज़ीरो से लेकर पच्चीस ज़ीरो से लेकर दो लाख पचास हज़ार तक है, यानी ढाई लाख तक है, तो उनको कोई टैक्स पे नहीं करना है भाई। ठीक है, they have to pay no tax. लेकिन इसके उल्ट जिनकी इनकम दो ढाई लाख से लेकर के पाँच लाख तक है, उनको अपनी इनकम का पाँच परसेंट जो है टैक्स पे करना है, सालाना पाँच परसेंट, यानी कि ईयरली एनुअली पाँच परसेंट टैक्स पे करना है उनको अपनी इनकम का। उसी तरह से जिनकी इनकम पाँच लाख से साढ़े सात लाख के दरमियान में है, अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, जिनकी इनकम पाँच लाख और साढ़े सात लाख के दरमियान है, उनको टैक्स कैसे पे करना है? उनको एक तो बारह हज़ार पाँच सौ एक टैक्स पे करना है, उसके साथ में पाँच हज़ार से ऊपर उनकी जितनी भी इनकम जा रही है उस इनकम का दस परसेंट भी उनको पे करना है in the form of tax. समझ आ रही है आपको? उसी तरह से एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जिन लोगों की इनकम, ये हमारे इंडिया की बात हो रही है, जिन लोगों की इनकम साढ़े सात लाख से लेकर के दस लाख के दरमियान में है, उनको <clears throat> एक तो सैंतीस हज़ार पाँच सौ पे करना है, इसके अलावा साढ़े सात हज़ार के ऊपर उनकी जितनी भी इनकम जा रही है, साढ़े सात हज़ार के ऊपर उनकी जितनी भी इनकम जा रही है उसका पंद्रह परसेंट उनको as a form of tax pay करना है। तो अभी प्रोग्रेसिव टैक्स क्यों लगाया जाता है? क्योंकि प्रोग्रेसिव टैक्स इसलिए लगाया जाता है ताकि अमीर जो है वो अमीर ही ना बनता जाए, क्योंकि अगर हम पूरी कंट्री में एक ही तरह का टैक्स रखें, सेम टैक्स रखें, ठीक है, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, ऐसे में गरीब पर ज़्यादा बर्डन पड़ेगा और अमीर बच जाएगा। तो अमीर अमीर ही होता जाएगा, उसकी इनकम बढ़ती ही जाएगी, बट वो टैक्स पे कम कर रहा है, ठीक है, और गरीब गरीब जो है वो मारा जाएगा। तो इसीलिए हम प्रोग्रेसिव टैक्स टैक्स लगाते हैं ताकि इकोनॉमिक गैप जो है या फिर इकोनॉमिक डिवाइड जिसको हम इकोनॉमिक्स में कहते हैं वो उतना ना रह पाए, ठीक है। तो ये था हमारा प्रोग्रेसिव टैक्स। अब हम आते हैं रिग्रेसिव टैक्स पर। तो रिग्रेसिव टैक्स बिल्कुल उल्टा है यार प्रोग्रेसिव टैक्स के। रिग्रेसिव टैक्स में क्या होता है, जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे टैक्स रेट कम होता है, ठीक है, इनकम बढ़ गई टैक्स रेट कम हो गया। तो तो इस तरीके का टैक्स रेट या इस तरीके का टैक्स सिस्टम कहीं पर भी नहीं पाया जाता है आज की दुनिया में, ठीक है। और अगर कहीं पाया जाता है और अगर आपको कहीं पता है तो आप जानकारी है आपको, तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं ताकि हमें भी पता चले, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने स्पेसिफिक टैक्स की। स्पेसिफिक टैक्स क्या है भाई? <clears throat> स्पेसिफिक टैक्स गुड्स की सर्टेन क्वालिटी की बेसिस पे लगाया जाता है। फॉर एग्जांपल इस टैक्स को इम्पोज किया जाता है according to the length of, according to the length, according to the weight और according to the size, weight, length और size of commodities. For example जब कपड़े पे टैक्स लगाया जाता है तो एज़ पर लेंथ लगाया जाता है, शुगर पे लगाया जाता है तो एज़ पर वेट लगाया जाता है, टेलीविज़न पे लगाया जाता है तो एज़ पर साइज़, जितना बड़ा साइज़ उतना उतना ज़्यादा टैक्स, ठीक है, जितना कम साइज़ उतना कम टैक्स। तो ये ये था स्पेसिफिक टैक्स। एक बार और बता देता हूँ स्पेसिफिक टैक्स को क्या होता है। स्पेसिफिक टैक्स हम उस टैक्स को कहते हैं जो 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 कमोडिटीज़ की सर्टेन क्वालिटीज़ की बिना पे लगाया जाए, on the basis of certain qualities of the good, for example its weight, its length और इट्स साइज। तो ये था स्पेसिफिक टैक्स। अब आता है एड वलोरम टैक्स।
एडवलोरम टैक्स क्या है भाई? एडवलोरम टैक्स हम उस टैक्स को कहते हैं जो कमोडिटीज़ के या फिर गुड्स की वैल्यू की बेस पे लगाया जाता है। It is based on the value of the good. Higher the value of the good, higher will be the tax. Lower the value of the good, lower will be the tax. Since अब चूंकि गुड्स की, गुड्स एंड सर्विसेज की जो वैल्यू है वो किस में मेजर करी जाती है? In terms of the price. So higher the price, higher the price, higher will be the ad valorem tax and vice versa. यानी वाइस वर्सा का मतलब कि कम प्राइस है तो कम टैक्स है। तो ये था एड वलोरम टैक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी क्लासिफिकेशन हो गई खत्म। अब हम बढ़ते हैं अपने टाइप्स ऑफ टैक्सेस पे। सबसे पहले आता है कॉर्पोरेट टैक्स। अब मैं एक और बात बता दूं पहले, इससे पहले कि हम इनको एक्सप्लेन करें कि मैंने ये टाइप्स ऑफ टैक्सेस जो है ना, देखिए सीरियल वाइज लिखे, नंबर वाइज लिखे। पहले कॉर्पोरेट टैक्स लिखा है, फिर इनकम टैक्स लिखा है, फिर एक्साइज ड्यूटी लिखा है मैंने, फिर कस्टम टैक्स लिखा है, फिर सर्विस टैक्स लिखा है। ये इसलिए लिखा है मैंने क्योंकि ये मैंने on the basis of the contribution लिखा है। यानी सबसे ज़्यादा टैक्स हमारी सरकार को कहाँ से मिलता है? कॉर्पोरेट टैक्स से। सबसे ज़्यादा टैक्स कॉर्पोरेट टैक्स से, दूसरे नंबर पर इनकम से, तीसरे नंबर पर आता है फिर आगे जो मैंने लिखा है, ठीक है। तो अब ये कॉर्पोरेट टैक्स क्या है भाई? कॉर्पोरेट टैक्स एक तरीके का direct tax है जो कंपनीज या फिर कॉर्पोरेशंस पे लगाया जाता है, ठीक है। Corporation tax is the tax which is paid by the companies, which is paid by the corporations, it is it is corporate tax. दूसरे नंबर पर आता है हमारा income tax. Income tax, it is also a uh, indirect, sorry, direct tax and it is imposed on the in, uh, income of the individuals. जो लोगों की इनकम पे लगाया जाता है उसको हम कहते हैं इनडायरेक्ट, सॉरी, इनकम टैक्स, ठीक है। और ये इंडिविजुअल्स पे लगाया जाता है और एक ये direct tax है क्योंकि जिस पे लगाया जाता है उसको ही पे करना है, ठीक है। फिर आता है हमारा एक्साइज ड्यूटी। एक्साइज ड्यूटी <clears throat> अब क्या होता है ना, एक्साइज ड्यूटी, मैं इससे पहले मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं कि एक्साइज ड्यूटी आजकल हमारे इंडिया में काफ़ी कम देखा जाता है, क्योंकि 2017 में क्या हो गया, 2017 में हमारी इंडिया, हमारी गवर्नमेंट ने GST इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। अब क्या होता है ये मैं धीरे धीरे बता दूंगा आपको कि ये जो एक्साइज ड्यूटी था ना, इसको इम्पोज करा जाता है at the moment of the manufacturing of the goods and the services. यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज जब, या गुड्स या, या कमोडिटीज़ जब अपनी मैन्युफैक्चरिंग स्टेज में ही होती हैं तो उस वक्त ही इस टैक्स को इम्पोज किया जाता है इन पर, ठीक है। ये एक तरीके का indirect tax है, ठीक है, which is, which is, <clears throat> Which is paid to the government by the producer. Producer इसको गवर्नमेंट को पे करता है और वह प्रोड्यूसर इसको अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में इंक्लूड करता है और इसका बर्डन कंज्यूमर पे शिफ्ट करता है, इसीलिए ये indirect tax है। ठीक है, अब एक्साइज ड्यूटी नीचे एक और टैक्स आता है कस्टम टैक्स। ठीक है, कस्टम टैक्स और एक्साइज ड्यूटी में क्या फ़र्क है कि एक्साइज कस्टम टैक्स जो है उन गुड्स एंड सर्विसेज पे लगता है जो अक्रॉस इंटरनेशनल बॉर्डर्स एक्सपोर्ट किए जाते हैं, और एक्साइज ड्यूटी उन गुड्स एंड सर्विसेज पे लगते हैं जो अपनी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंडर ही बने हैं गुड्स। ठीक है, जो अपनी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंडर अंदर ही प्रोड्यूस किए गए हैं उन पे एक्साइज ड्यूटी लगता है। ठीक है, <clears throat> गुड्स आर प्रोड्यूस्ड डोमेस्टिकली। ठीक है, अब क्या है, <clears throat> मैंने जैसे पहले बताया कि 2017 में क्या हो गया कि ये जो एक्साइज ड्यूटी है ना, इसकी काफ़ी फॉर्म्स क्या हैं हमने सबसाइड कर दी, इनको ख़त्म कर दिया, रद्द कर दिया, और गवर्नमेंट ने GST इंट्रोड्यूस किया। तो इससे पहले सेंट्रल लेवल पे क्या होता था ना, ये जो एक्साइज ड्यूटी है इसको central excise duty, additional excise duty की फॉर्म में चार्ज किया जाता था। तो 2017 में हमने GST इंट्रोड्यूस किया। तो <clears throat> अभी क्या होता था ना, ये जो एक्साइज ड्यूटी है, जैसे मैंने पहले बताया कि इसको हम मैन्युफैक्चरिंग स्टेज के दौरान इम्पोज करते थे गुड्स एंड सर्विसेज पे, लेकिन GST is imposed, GST को हम इम्पोज करते हैं <clears throat> at the time of the sales, it is a it is a sales tax. और ये भी एक तरीके से, और ये भी क्या है, एक indirect tax ही है कि ये गुड्स एंड, इसको इसलिए बताया जाता है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। ठीक है, <clears throat> ये भी एक तरह का indirect tax है। तो आज हाँ, जैसे मैंने पहले बताया भाई कि कि 2017 में GST के लागू होने की वजह से काफ़ी एक्साइज ड्यूटी जो है का, इसकी काफ़ी फॉर्म्स को हमने रद्द कर दिया गया, रद्द कर दिया है। तो आज हमारे इंडिया में एक्साइज ड्यूटी सिर्फ दो ही चीज़ों पर लगाया जाता है, एक है पेट्रोलियम और एक है शराब। ठीक है, तो तो हम रिसेंटली रिसेंटली क्या कुछ ही दिन हो गए कि हमारे इंडिया में पेट्रोल के दाम जो हैं सौ का आंकड़ा पार कर चुके हैं। तो इस वजह से हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो देश के पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं जिनके कार्यकाल में पेट्रोल के दामों ने सौ का आंकड़ा पार किया है, यानी कि सेंचुरी स्कोर करी है। ठीक है, तो ये था हमारा एक्साइज ड्यूटी। अब आता है हमारा कस्टम टैक्स। कस्टम टैक्स के बारे में तो पहले मैंने बता बता दिया यार। कस्टम टैक्स क्या है? कस्टम टैक्स वो टैक्स है जो उन गुड्स एंड सर्विसेज पे लगाया जाता है जो अक्रॉस इंटरनेशनल बॉर्डर्स ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, ये है। अब आते हैं हम सर्विस टैक्स पे। अब देखो भाई होता क्या है कि <clears throat> कि सोसाइटी में या फिर इकोनॉमी इकोनॉमी में हम काफ़ी सर्विसेज लेते हैं, जैसे hotel services, restaurants, hotel, cab services, travel agents, cable providers etcetera. तो ये बंदे जो है ना, ये सर्विस प्रोवाइडर्स जो है ना, इन पे सरकार टैक्स लगाती है, ठीक है। और ये और ये और ये सर्विस प्रोवाइडर्स उस टैक्स का खमियाजा हमसे भुगवा भुगतवाते हैं, यानी कि कंज्यूमर से भुगतवाते हैं, कस्टमर से भुगतवाते हैं। तो इसीलिए सर्विस टैक्स क्या है, indirect tax है। तो ये वेरियस सर्विसेज पे लगाया जाता है, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ। तो <clears throat> ये था हमारा टॉपिक। हमने आज इस टॉपिक में <clears throat> पढ़ा कि हम किस तरीके से टैक्सेस को क्लासीफाई करते हैं और हमारे इंडिया में कितने तरीके के टैक्सेस लगते हैं, ठीक है। और <clears throat> सबसे ज़्यादा हमारे इंडिया में किस टैक्स से रेवेन्यू जनरेट होता है। तो एक और बात <clears throat> जो इस लेक्चर में बताना चाहता हूँ कि हमारे इंडिया में 52% टैक्स जो है वो direct tax की फॉर्म में आता है गवर्नमेंट के पास, यानी कि यानी कि टैक्स से जो रेवेन्यू जनरेट होता है 52% direct tax से होता है और एट द रेस्ट यानी कि जो 42% है वो indirect tax से होता है। तो गाइज ये था हमारा टॉपिक। आई होप कि आपको समझ आया हो, आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हुआ हो, ठीक है। और वीडियो अगर पसंद आया है तो यार वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सो दैट कि नेक्स्ट टाइम जब भी हम नया वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और thank you for being with me till the end.